गर्मियों का मौसम हो और खाने के साथ मसालेदार चाच मिल जाए तो मजा ही आ जाता है उत्तर भारत में चाच एक ऐसी ड्रिंक है जिसके बिना यहां का खाना अधूरा ही लगता है वैसे काफी लोग इसे खाने के साथ सिर्फ टेस्ट के लिए ही लेते हैं लेकिन क्या आपको मालूम है कि चाच लेने से हमें कैसे ऐसे फायदे मिलते हैं जिससे हमारी किड्नी स्वस्त रहती है क्यों आपको नहीं पता था ना? अब इतना तो पता ही होगा कि चाच लेने से हमारा पेट यानि की पाचन तंत्र मजबूत होता है क्या ये भी नहीं पता? चलिए कोई बात नहीं इस वीडियो में मैं आपको बता देती हूँ आपको बस इस वीडियो को आखिर तक बिना स्किप कियो हुए पूरा देखना होगा तो चलिए बिना देर के शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है यूट्यूब के बेस्ट किडनी डाइट चानल स्टॉप किडनी डालसिज में यहां आपको मिलेगी किडनी और किडनी डाइट से जोड़ी सारी जानकारी बस एक क्लिक में चली अब जानते हैं चार्च पीने से मिलने वाले पहले फाइदे के बारे में और वो यह है कि इस से हमारा ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है एक स्टडी के अनुसार चार्च में मौझूद बायो आक्टिव प्रोटीन कलेस्ट्रोल लेवल को कम करने में मदद करता है साथ ही चार्च में मौझूद क्याल्शियम, पोटाशियम और मैगनीजियम भी ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद करता है इसलिए अगर आप high blood pressure से जूज रहे हैं तो आपको अपने दोपहर के खाने के साथ चाच जरूर लेनी चाहिए इससे आपको खाने में टेस्ट भी मिलेगा साथ ही आपका blood pressure भी काबू में आएगा blood pressure को अगर काबू में न रखा जाए तो इससे हमारी किड्नी के filters damage होने लगते हैं जिसकी वज़े से आने वाले समय में किड्नी खराब हो सकती है इसलिए इसे हमेशा काबू में ही रखना चाहिए अब जानते हैं चाच पीने से हमारी हड्या कैसे मजबूत होती है दूद, दही और चाच इन तीनों में कैल्शियम की मातरा काफी होती है जो की हमारी हड्यों के लिए काफी जरूरी होती है हमारी किड्नी कैल्शियम की मदद से हमारी सभी हड्यों को मजबूत बनाने का काम करती है अगर हम चार्च की मदद से अपनी हड़ियों के क्याल्शियम की कमी को पूरा कर ले तो इससे किड्नी पर काम का बोज गम पड़ता है और किड्नी पहले से भेटर काम कर पाती है चार्च में मौजूद क्याल्शियम हमें ऑस्टेपरोईसिस की बिमारी से बचाता है साथ ही किड्नी को भी स्वस्त रखता है काफी लोगों को इस बारे में जानकारी ही नहीं है कि किड़नी खून साफ करने के साथ साथ हमारी हड़ियों को भी मसबूत बनाने का काम करती है तो अब चाच लेना शुरू करें और किड़नी को स्वस्थ बनाएं तो ये था चाच पीने का दूसरा फायदा और अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं चाच पीने के तीसरे फाइदे के बारे में जो की है डिहाइडरेशन से बचाव गर्मियों में अकसर डिहाइडरेशन की समस्या हो जाती है जिससे किड्नी पर बुरा असर पड़ता है क्यूंकि बॉडी में पानी की कमी होने की वज़े से किड्नी ठीक से काम नहीं कर पाती और इसका सरसीधे यूरिन पर नजर आने लगता है ऐसे में अगर चाच ली जाए तो इससे डिहाइडरेशन की समस्या से बचा जा सकता है चाच में काफी मात्रा में पानी, फैट और भी काफी पौशक तत्व होते हैं जो कि बॉडी को पानी से ज्यादा हाइडरेटेड रखते हैं इसलिए डिहाइडरेशन से बचनी के लिए और किड्नी को हर समस्या से बचाने के लिए आप चाच जरूर ले चलिए, अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं चाच पीने के चौथे फाइदे के बारे में जो की है पाचन तंत्र तकरीबन हम सबी इस बारे में जानते हैं कि चाच पीने से पेट की समस्या नहीं होती लेकिन काफी लोगों को इस बारे में जानकारी नहीं है दरसल चार्च में काफी मात्रा में आसिड होता है जो बैक्टीरा के खिलाफ लड़ने का काम करता है और डाजिस्टिफ सिस्टम को स्मूध रखता है चार्च में मिलाए जाने वाले सभी मसालों में पार्चन एजिंट की तरह काम होता है चाच में अधरक, काली मिर्च, सेंधा या काला नमक और भुना जीरा जैसे मसाले इस्तेमाल किये जाते हैं जो कि चाच को और भी ज्यादा शक्ती शाली बनाते हैं ये सभी combinatorial material हैं जो पेट से गैस को दूर करते हैं इसके साथ ही चाच पीने से lactose intolerance, irregular bowel movements, irritable bowel syndrome और stomach infection जैसी समस्याओं से छुटकारा मिलता है इतना ही नहीं चाच लेने से कब्स की समस्या भी नहीं होती एक स्वस्त शरीर के लिए स्वस्त पाचन तंत्र जरूर होना चाहिए और स्वस्त पाचन तंत्र के लिए दोपहर के खाने में चाच जरूर होनी चाहिए अब आप कहेंगे कि बाकी के खाने में क्यों नहीं तो मैं आपको बता दूँ कि चाच की तासीर ठंडी होती है इसलिए इसे रात के समय नहीं बलकि दोपहर में लेना सही होता है अब कुछ लोगों का सवाल ये भी होगा कि क्या किड्नी रोगी इसे ले सकते हैं तो उन्हें बता दूं कि किड्नी रोगी दही ले सकते हैं लेकिन चार्च नहीं चार्च में काफी मातरा में पानी होता है जिसकी वज़े से किड्नी रोगी को चार्च नहीं दी जाती तो ये हैं चार्च पीने के वो कुछ फायदे जिससे हमारी किड्नी रहती है एकदम स्वस्त तो आज के लिए बस इतना ही आपको हमारी आज के विडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं विडियो अच्छी लगी और अगर आप ऐसी और भी विडियो चाहते हैं तो आप इस विडियो को लाइक और शेयर करना बलकुल न भूलें और सबसे जरूरी बात यूट्यूब के बेस्ट किड्नी डाय चानल स्टॉप किड्नी डालेसिस को सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं फिर अगली विडियो में तब तक के लिए नमस्कार